नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षक सोमवार को करेंगे आंदोलन का ऐलान। राज्य सरकार की ओर से वेतनमान की जगह मानदेय में बढ़ोतरी किए जाने का प्रारूप देने पर प्रदेश के पारा शिक्षकों का पारा चढ़ गया है। बता दें, इसके खिलाफ राज्य भर के पारा शिक्षकों में आक्रोश है। पारा शिक्षकों का कहना है कि उनके साथ धोखा हुआ है। सरकार के नए प्रस्ताव के खिलाफ रविवार को सभी जिलों में पारा शिक्षकों की बैठक हुई। वे सोमवार को अपने संघर्ष की रणनीति का ऐलान करेंगे। बता दें, एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा का कहना है कि वेतनमान की लड़ाई जारी रहेगी। मोर्चा का कहना है कि पारा शिक्षकों के लिए सेवा शर्त नियमावली वेतनमान के लिए बनाई जा रही थी, न कि मानदेय में बढ़ोतरी के लिए। मानदेय बढ़ोतरी तो झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की कार्यकारिणी से भी हो जाती है, इसके लिए सेवा शर्त नियमावली की क्या आवश्यकता है। पारा शिक्षकों के मानदेय में हर साल दस फीसदी की बढ़ोतरी पूर्व का ही फैसला है। झारखंड में सुबह सवेरे का मौसम फिलहाल ऐसा ही रहेगा। बता दें, कोहरा या धुंध से सुबह की शुरुआत होगी, जबकि बाद में आसमान साफ रहेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक सुबह में कोहरा या धुंध, जबकि बाद में आसमान साफ रहने का अनुमान है। इस दौरान रात के तापमान में गिरावट हो सकती है, इससे ठंड बढ़ेगी। अगले तीन से चार दिनों में न्यूनतम तापमान ग्यारह से बारह डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि झारखंड में पंद्रह दिसंबर तक सुबह में कोहरा या धुंध रहने का अनुमान है, जबकि बाद में आसमान साफ रहेगा। जैक ने नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख बढ़ाई। जैक ने वर्ष 2022 की कक्षा नौ एवं ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा के परीक्षा फॉर्म एवं वर्ष 2023 की मैट्रिक इंटर परीक्षा के पंजीयन फॉर्म जमा करने की तिथि बढ़ा दी है। विद्यार्थी अब कक्षा नौ व मैट्रिक का फॉर्म बिना विलंब शुल्क के 18 दिसंबर तक व विलंब शुल्क के साथ 21 दिसंबर से 28 दिसंबर तक जमा कर सकते हैं। बता दें, कक्षा ग्यारहवीं व इंटरमीडिएट का फॉर्म बिना विलंब शुल्क के साथ उन्नीस दिसंबर तक एवं विलंब शुल्क के साथ 22 से 27 दिसंबर तक जमा लिया जाएगा। आठ लाख से कम आय वालों के इलाज में सरकार करेगी मदद। राज्य के जिस भी व्यक्ति की आय आठ लाख से कम है उसके इलाज में सरकार सहयोग करेगी। इसके लिए उन्हें असाध्य रोग कार्ड का लाभ दिया जाएगा। यह घोषणा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को हजारीबाग के गांधी मैदान में की है। वह प्रमंडल स्तरीय आपके अधिकार आपके सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जल्द ही राज्य में विस्थापन आयोग का गठन किया जाएगा। वहीं रांची से बोकारो फोर लेन का निर्माण कार्य भी जल्द पूरा होगा। अब सभी वर्गों के छात्रों को विदेश में उच्च शिक्षा के लिए राज्य सरकार सहयोग करेगी।
पाँच हजार से अधिक लड़कियों की तस्करी के आरोप में पन्नालाल गिरफ्तार। प्रवर्तन निदेशालय ने धन शोधन के एक मामले में झारखंड के कथित अपराधी को गिरफ्तार किया है। बता दें, व्यक्ति पर पाँच हजार से ज़्यादा लोगों की तस्करी करने का आरोप है। एजेंसी ने रविवार को यह जानकारी दी। पन्नालाल महतो उर्फ गंझू राष्ट्रीय जांच एजेंसी के एक मामले की जांच के संबंध में रांची के बिरसा मुंडा जेल में बंद है और इसी दौरान उसे गिरफ्तार किया गया। बता दें, प्रवर्तन निदेशालय द्वारा हिरासत में लिए जाने के बाद 10 दिसंबर को रांची की विशेष धन शोधन निरोधक अधिनियम अदालत ने उसे पाँच दिन के लिए केंद्रीय जांच एजेंसी की हिरासत में भेज दिया। झारखंड में ओमिक्रोन के तीन संदिग्ध मरीज भर्ती। कोरोना की तीसरी लहर को लेकर आशंका काफी पहले से ही जाहिर की जा रही थी, जिसे लेकर केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकार, सभी अपने अपने स्तर पर तैयारियां कर चुके थे। बता दें, एक वक्त ऐसा भी आया जब देश में कोरोना के मामले काफ़ी कम हो गए, सब कुछ सामान्य होने लगा था। लेकिन इसी बीच कोरोना वायरस के नए वेरिएंट की दस्तक ने एक बार फिर से लोगों को डराना शुरू कर दिया है। बता दें, देश में अब तक कई मरीज ओमिक्रोन से संक्रमित मिल चुके हैं, जिनका देश में अलग अलग अस्पतालों में इलाज चल रहा है। अब खबर आई है कि रविवार दोपहर करीब साढ़े बारह बजे रांची के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में एक कोरोना पॉजिटिव मरीज को भर्ती कराया गया, जिसे न्यू ट्रामा सेंटर से भर्ती कराया गया। डॉक्टरों को आशंका है कि महिला नए वेरिएंट ओमिक्रोन से ग्रसित हो सकती है। कक्षा तीन तक के छात्रों को मिलेगा बुनियादी संख्या का ज्ञान। नई शिक्षा नीति के तहत सरकारी विद्यालयों में अध्ययनरत कक्षा तीन तक के प्रत्येक विद्यार्थी को बुनियादी संख्या का ज्ञान दिया जाएगा। उन्हें पढ़ने लिखने व प्रभावी संवाद में निपुण किया जाएगा। बता दें, प्रोजेक्ट कार्य, प्रश्नोत्तरी, रोल प्ले, मौखिक लिखित प्रस्तुतिकरण जैसी गतिविधियों में बच्चों को शामिल किया जाएगा। फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमेरेसी के तहत प्री स्कूलिंग को बेहतर बनाने का प्रयास किया जाएगा। बच्चों की भावनाओं को समझने व अभिव्यक्त करने, टीम वर्क, शारीरिक विकास आदि की दिशा में भी काम किया जाएगा। विभाग की ओर से इस योजना को धरातल पर उतारने का काम हो रहा है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक ने जिला शिक्षा पदाधिकारी व डीएसई को पत्र प्रेषित किया है। जेपीएससी पीटी परीक्षा रद्द कर सीबीआई जांच की मांग। भाजपा ने जेपीएससी पीटी परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए सीबीआई जांच करने और पीटी परीक्षा रद्द करने की मांग की है। साथ ही जेपीएससी के चेयरमैन को बर्खास्त करने की मांग की उठाई है। बता दें, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि हमने जिन गड़बड़ियों को उजागर कर आरोप लगाए थे वह सच साबित हुए। जिन उनचास छात्रों को रिजल्ट में सफल घोषित किया गया था उन्हें अब विफल घोषित किया गया। यह तो गड़बड़ी की प्रारंभिक अवस्था है। ऐसे में पीटी परीक्षा को रद्द करते हुए पूरे मामले की सीबीआई जांच हो।
पचास क्विंटल से अधिक धान बेचने पर कट जाएगा राशन कार्ड से नाम। धान खरीद शुरू होने की तैयारियों के बीच किसानों के लिए एक बुरी खबर आई है। बता दें, पैक्सों के माध्यम से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीद मामले में झारखंड सरकार ने इस बार एक नई शर्त जोड़ दी है। इसके अनुसार 50 क्विंटल से अधिक धान बेचने वाले किसान राशन कार्ड के लिए अपात्र होंगे, यानी वैसे किसानों का नाम राशन कार्ड की सूची से हटा दिया जाएगा। इस फैसले से झारखंड में बड़ी संख्या में किसान प्रभावित हो सकते हैं। बता दें, कोडरमा जिला में छियासठ सौ पंद्रह किसानों ने धान की बिक्री के लिए अपना निबंधन कराया था। इसमें से लगभग 50 प्रतिशत यानी तैंतीस सौ किसानों ने 50 क्विंटल से ज़्यादा धान की बिक्री की थी। झारखंड में कोरोना के 18 नए केस मिले हैं, जबकि 14 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 133 है। भारत में सतहत्तर सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि चौरासी सौ चौंसठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या इक्यानवे हज़ार पाँच सौ पचपन है। रविवार को रांची से वैष्णो देवी दर्शन ट्रेन रवाना। Indian railway catering and tourism corporation limited यात्रियों को वैष्णो देवी सहित उत्तर भारत का दर्शन कराएगा। बता दें, रांची रेलवे स्टेशन से रविवार सुबह सात बजे यह विशेष ट्रेन रवाना हुई। सांसद संजय सेठ ने हरी झंडी दिखाकर इसे रवाना किया। इस मौके पर रेलवे के अधिकारी मौजूद थे। बता दें, 20 दिसंबर को यात्रा का समापन होगा। 650 से अधिक यात्रियों की बुकिंग हुई थी। सांसद संजय सेठ सहित रेलवे के अन्य अधिकारियों ने कहा कि भारतीय रेलवे ने यह शानदार पहल की है। जैक 2023 की इंटर मैट्रिक परीक्षा के रजिस्ट्रेशन शुरू। झारखंड एकेडमी काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति हो जाने के साथ ही परीक्षाओं के आयोजन को लेकर तैयारियाँ जोर पकड़ ली है। बता दें, झारखंड एकेडमी काउंसिल ने नौवीं और ग्यारहवीं की 2022 में होने वाली वार्षिक परीक्षा के लिए फॉर्म भरने की तिथि घोषित कर दी है। इसके साथ ही साल 2023 में होने वाली मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि भी जारी कर दी है। इस नोटिफिकेशन के तहत इंटर मैट्रिक परीक्षा में शामिल होने जा रहे सभी रेगुलर और प्राइवेट मोड में स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स स्ट्रीम के स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। प्रोफेसर नियुक्ति के लिए 14 दिसंबर से इंटरव्यू। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा पाँच विषयों में 103 असिस्टेंट प्रोफेसर नियुक्ति के लिए 14 दिसंबर 2021 से इंटरव्यू लेने का निर्णय लिया है, जबकि कागजात सत्यापन का कार्य 13 दिसंबर 2021 से किया जाएगा। बता दें, आयोग द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक भूगोल विषय के लिए कागजात सत्यापन 13-14 दिसंबर को होगा, जबकि इंटरव्यू 14-15 दिसंबर को किया जाएगा।
पलामू बैंक लॉकर से गायब नब्बे प्रतिशत गहने बरामद। झारखंड के पलामू जिले के मेदिनीनगर में पीएनबी लॉकर कांड से प्रभावित लोगों को अब जल्द ही राहत मिलने की उम्मीद है। बता दें, लॉकर से जो गहने निकाल कर बंधक रखे गए थे, पहले पुलिस ने उसे बरामद किया और उसके बाद टीआई परेड के माध्यम से लॉकर अधिकारियों से उन गहनों की पहचान कराई। पहचान का काम पूरा हो गया है। बता दें, अब इस मामले में पलामू पुलिस न्यायालय को रिपोर्ट सौंपेगी, उसके बाद न्यायालय के आदेश पर आगे की कार्रवाई होगी। जवाहर नवोदय विद्यालय छात्र छात्राओं का मिलन समारोह। लोहरदगा स्थित भक्सो कोयल नदी तट पर रविवार को जवाहर नवोदय विद्यालय जोगना के पूर्ववर्ती छात्र छात्राओं का मिलन समारोह हुआ। बता दें, मौके पर छात्र छात्राओं ने नए वर्ष के आगमन के पूर्व पिकनिक सह मिलन समारोह में खूब मस्ती की। छात्र छात्राओं ने एक दूसरे से मिलकर लजीज व्यंजनों का लुत्फ उठाते हुए पुरानी यादों को ताज़ा किया। साथ ही एक दूसरे से अपने भविष्य को एक अच्छा आयाम देने सहित अन्य बातों पर चर्चा की। टेट उत्तीर्ण नहीं करने वाले सभी पारा शिक्षक को देनी होगी परीक्षा। पारा शिक्षकों की प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली के अनुसार वैसे पारा शिक्षक जो शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण नहीं है, उन्हें अनिवार्य रूप से आकलन परीक्षा में शामिल होना होगा। इस परीक्षा में शामिल नहीं होने पर यह मान लिया जाएगा कि उन्होंने इसके लिए मिलने वाले अवसर का उपयोग कर लिया है। इस परीक्षा में शामिल होने से पहले पारा शिक्षकों के शैक्षणिक प्रमाण पत्रों की जांच भी होगी। बता दें, आकलन परीक्षा झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा आयोजित की जाएगी। दो स्तरों में होने वाली इस परीक्षा में इंटर प्रशिक्षित पारा शिक्षकों के माध्यमिक एवं स्नातक प्रशिक्षित पारा शिक्षकों से इंटर स्तर के प्रश्न पूछे जाएंगे। ये प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे। वहीं सत्तर प्रतिशत प्रश्न पाठ्यक्रम, बीस प्रतिशत शिक्षण कौशल तथा दस प्रतिशत प्रश्न मानसिक एवं तार्किक प्रकार के होंगे। रांची में एक लाख बीस हजार विद्यार्थियों ने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का दिया आवेदन। राजधानी के एक लाख बीस हजार विद्यार्थियों ने पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है। दरअसल झारखंड और राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त बीएड महाविद्यालयों और पोस्ट मैट्रिक विद्यार्थियों के लिए स्कॉलरशिप के आवेदन की अंतिम तिथि ग्यारह दिसंबर निर्धारित थी। बता दें, कल्याण विभाग की ओर से निर्धारित किए गए आवेदन के अंतिम दिन प्रज्ञा केंद्रों से लेकर जिला कल्याण कार्यालय में विद्यार्थियों की भी भीड़ रही। बीते साल की तुलना में करीब तेरह हजार अधिक विद्यार्थियों ने आवेदन किया है। धन्यवाद।